भजन बंदगी के साथ खुद को इतना शक्तिशाली बनाओ कि चाहे सुख हो या दुख हो, हमारा मन न भटके। पूरा वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, देखिए।
राधा स्वामी बाबा जी, आ, सवाल नहीं है, चरणों में बेनती है, अरदास है। आपने दुनिया की तरफ से सब कुछ बख्शा है, सिर्फ रूहानियत और भजन सुमिरन में तरक्की और दया मेहर। हजूर महाराज जी के मुखारविंद के वचन हैं कि जब भी दीप जीव पर दया होती है, वह सत्संगी परिवार में जन्म लेता है, उसकी दया से ही उसे लिविंग मास्टर मिलता है, नामदान मिलता है और उसी की दया से ही तरक्की करते हुए वह सचखंड का दर्शन करता है। बाबा जी आपकी दया से सत्संग सेवा जहाँ कहीं भी रहे मिली हुई है। सत्संग में भी यही कहते हैं कि नामदान, सॉरी नाम और लाइट और प्रकाश की व्याख्या करते हैं, लेकिन जीते जी अगर नहीं मरे, जिसका हम सत्संग में भी सुनते हैं और उसी की सेवा मिली है और वो नहीं हुआ।
बेटा मांगे तो तब अगर हम ये सोचें कि हमारे पास है नहीं। जो चीज मालिक ने पहले ही हमें दे दी उसको बार बार मांगने से क्या होगा? अब प्रकाश भी हमारे पास है, वो शब्द भी हमारे पास है, शब्द के बगैर तो हम जिंदा ही नहीं रह सकते। अगर कमी है तो हमारे फोकस की कमी है, एकाग्रता की कमी है। तो जो हमें मेडिटेशन या भजन सिमरन बताया गया है वो एकाग्रता लाने के लिए है, ना कि ये सोचना कि भाई किसी ने बाहर से प्रकाश डालना है या किसी ने बाहर से आवाज हमारे अंदर डालनी है। तो इसीलिए वो कहते हैं ना कि सब कुछ घर में बाहर ना ही, बाहर ढूंढे सो भरम भुलाई। सो सब कुछ मालिक ने रखा है, हमें चाहिए उस चीज का एहसास। अब मैं आपके सामने हूं, मेरी शक्ल दिखाई दे रही है, अगर आप अपना चेहरा उस तरफ मोड़ के कहें कहाँ उठकर चले गए, मैं तो कहीं नहीं गया, आपका ध्यान उस तरफ हो गया। ध्यान को वापस लाएंगे वही चीज का एहसास हो जाएगा। तो बेटा वही रूहानियत के बारे में है। जब मालिक ने इंसान का जामा बख्शा था, सब कुछ दे दिया था, मगर अब हमें चाहिए कि हम अपना, अपने ध्यान की एकाग्रता लेकर उसका हम एहसास कर सकें। सो हमारे करनी में कमी है बेटा, ना कि उसके देने में कोई कमी है। तो ये जो हम रोज, अ, भजन सिमरन की बात करते हैं, मतलब ये है कि जो ध्यान फैला हुआ है उसको एकाग्र कर सकें, और जैसे जैसे एकाग्रता आएगी अपने आप इन चीजों का एहसास होगा।
राधा स्वामी बाबा जी।
राधा स्वामी सत्संग ब्यास से जुड़ी हर बड़ी खबर पाने के लिए आप अभी सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल Cityweb को।